इस बात की खुशी इतनी ज़्यादा है कि जाहिए ठीकते बन रहा है हमारे अरब की बेटी को बुड़ा इंसाफ मिला है इसके लिए हम लोग बुड़ा खुशी आज़ा है अरे एक बहुत अच्छा कादन है अधराबाद पुली जिंगाबाद सुना आपने देशभर से लगातार यही प्रतिक्रिया आ रही है जबसे लोगों ने सुना कि हैधराबाद की अपराधियों को तेलंगाना पुलीस ने एंकाउंटर में मार गिराया दरसल मासूम दिशा को उन चार दरिंदों ने पहले तो अपनी हवस का शिकार बनाये था फिर उसे जिन्दा जला दिया आस तण के सुब़ जब पुलीस मुकायवारदात पर अपराधियों को ले कर गई तो वो भागनी लगे और पुलीस पर ही तूट पड़े लेकिन पुलीस के मुस्तैदी की वज़ा से मारे गए चारो अपराधियों के मारे जाने की खबर जंगल के आग की तरह देश भर में फैल गई और जिसने भी सुना वो तेलंगाना पुलीस की तारीफ करने से खुद को नहीं रोप पाया अब बिहार में भी लोगों का उत्सा देखते ही बन रहा है लोग खुब तेलंगाना पुलीस के समर्थन में नारे वाजी भी कर रही है और कह भी रहे हैं कि सिर्फ मुम्बतियां जलाने से अपराध कम नहीं होगा अपराध को कम करने के लिए अपराधियों में पुलीस का खौब भी होना चाहिए मुम्बतियां जलाने से काम नहीं चलेगा अब अपराधियों को ऐसे ही मारना परे इन चारों का इंकाउंटर करके बहुत अचा किये इसके लिए हम लोग फैंस करना चाहते है भैदाबाद परशाशन को मैं कोटी कोटी नमन करते हुए थन्मेबाद देता हूँ जब हम बहुत सारे देशों के कानून को देखते हैं कि जिस तरह कर उन्हों ने जगहन अपराधि किया है उसे तो उनको तुरंधी सजा मिलनी चाहिए थी मगा खेर पुलिस ने हमारे नजरिये से बहुत अच्छा किया उनको एंकाउंटर किया या उनको मारा अगर ये कानून के दाइरे से जाता तो बहुत लंबा समय लगता हमारे नजरिये से देखा जाते बिलकुल उन लोगों ने अच्छा किया हम इसका समर्थन करते हैं पहरहाल इनसाफ की चौखट पर जब भी न्याय मिलने में देरी हुई है तो अंजाम कुछ ऐसा ही रहा है लेकिन फिर भी न्याय विवस्था में लोगों का विश्वास बना रहे हम यही आशा करते हैं क्योंकि सम्विधान की रक्षा भी तभी हो पाएगी टेडी से न्यूस के लिए गया से अभिशे कुमार, पटना से अक्तर अली और सासा राम से अभिना श्रिवास्तो की निपो है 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 हुआ है